kota में लाखों बच्चे आते हैं और पूरे देश में लाखों बच्चे IIT या मेडिकल की तैयारी कर रहे हैं। अगर हम फेल हो गए तो हमारे पास कोई रास्ता नहीं है। क्या आप उसके लिए आज तैयार हैं? मेडिकल में नहीं हो पाए तो क्या आप उसके लिए तैयार हैं कि मुझे तो IIT नहीं बनना है, मुझे तो डॉक्टर ही बनना है, इसके अलावा कोई मेरी ज़िंदगी में उद्देश्य है ही नहीं। हेलो स्टूडेंट्स, आज आपके लिए एक और स्पेशल podcast लेकर आया हूँ। इस podcast में मैं बात करूँगा कि सफलता के लिए प्लान ए लें या Plan B लें। सबसे पहले समझते हैं कि प्लान ए या Plan B होते क्या हैं। kota में लाखों बच्चे आते हैं और पूरे देश में लाखों बच्चे IIT या मेडिकल की तैयारी कर रहे हैं। IIT और मेडिकल की तैयारी करने वाले बच्चों का एक प्लान होता है कि हमें डॉक्टर बनना है, हमें IIT में जाना है। ये उनका एक मेन उद्देश्य होता है, मेन गोल होता है। इसको हम बोलते हैं प्लान ए। परंतु मैं जब बच्चों से बात करता हूँ और उनसे पूछता हूँ कि आपका Plan B क्या है, Plan B का मतलब होता है कि अगर दुर्भाग्यवश आप IIT में सेलेक्ट नहीं हो पाए या मेडिकल में सेलेक्ट नहीं हो पाए तो आप क्या करना चाहोगे, आपका Plan B क्या है। तो आज तक मैंने 99.99% केसेस में ये सुना है कि हमारे पास कोई प्लान नहीं है, अगर हम फेल हो गए तो हमारे पास कोई रास्ता नहीं है। बहुत से लोग ये मान के चलते कि सर मैंने तो सिर्फ अपनी ज़िंदगी में एक ही उद्देश्य बनाया है कि मुझे तो IIT नहीं बनना है, मुझे तो डॉक्टर ही बनना है, इसके अलावा कोई मेरी ज़िंदगी में उद्देश्य है ही नहीं। मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ में करेक्ट करना चाहता हूँ, ज़िंदगी का उद्देश्य IIT या डॉक्टर बनना नहीं हो सकता, ये एक माध्यम है। ज़िंदगी का उद्देश्य सेवा करना हो सकता है कि मुझे डॉक्टर बनकर देश की सेवा करनी है, या मुझे लोगों की सेवा करनी है, या मुझे इंजीनियर बनकर टेक्नोलॉजी में काम करना है। हाँ, IIT और मेडिकल कॉलेज ये रास्ते हो सकते हैं। हाँ, आप ये भी सोच सकते हैं कि सर नहीं, IIT और मेडिकल कॉलेज में चले गए तो लाइफ सेट है, करियर बन गया। तो यहाँ पर आपका गोल IIT या मेडिकल नहीं है, यहाँ पर आपका जो गोल है वो ज़िंदगी में सफल होना है। सामान्यतः 99% केसेस में लोग ज़िंदगी में सफल होना चाहते हैं और सफल होने के लिए सबसे सेफ रास्ता चूज़ करते हैं। और IIT की प्रिपरेशन करना और IIT में जाना या मेडिकल की प्रिपरेशन करना और मेडिकल कॉलेज में जाना, उनको एक सेफ रास्ता दिखता है। उनको लगता है कि अगर हम यहाँ पर चले गए तो हमारी लाइफ सेट हो जाएगी। तो उद्देश्य क्या हुआ? ज़िंदगी में सफल होना। तो वापस हम हमारे मुद्दे पर आते हैं। तो मैंने बोला था कि प्लान ए आपका बिल्कुल सही है, आप प्लान ए के लिए तैयारी कर रहे हैं, परंतु अगर प्लान ए में नहीं हुआ तो हमारा जो गोल है ज़िंदगी में सफल होना, वो ख़त्म नहीं हुआ। ज़िंदगी में हम तब भी सफल हो सकते हैं जब हम प्लान ए को परस्यू ना कर पाएँ या उसमें फेल हो जाएं। शर्त ये कि हमारे पास Plan B भी होना चाहिए।
Plan B क्या होता है? Plan B वो है कि अगर आप IIT में सेलेक्ट नहीं हो पाए तो आपके पास और क्या-क्या ऑप्शन है, क्या आप उसके लिए आज तैयार हैं? मेडिकल में नहीं हो पाए तो क्या आप उसके लिए तैयार हैं? तो आपको आज ही Plan B बना लेना चाहिए। जैसे अगर आप IIT की तैयारी कर रहे हैं और IIT में नहीं जा पा रहे हैं तो बहुत सारे इंजीनियरिंग कॉलेज हैं, एनआईटी है, BITS है। अगर इंजीनियरिंग कॉलेज में नहीं जाना चाहते तो आप आईएम्स में जा सकते हैं। आजकल ट्वेल्थ पास बच्चों के लिए इंटीग्रेटेड एमबीए प्रोग्राम आता है। आप लॉ में जा सकते हैं, आप BCA कर सकते हैं, आप B.Sc B.Ed कर सकते हैं और और भी बहुत सारे ऑप्शन आपके लिए ओपन हो जाते हैं अगर आप IIT में नहीं जा पा रहे हैं। इसी तरीके से मेडिकल में तो आप फिजियोथेरेपी कर सकते हैं, आप अलाइड health साइंसेस के बहुत सारे कोर्स जैसे बी फार्मा में जा सकते हैं, आप B.Sc एग्रीकल्चर कर सकते हैं, B.Sc B.Ed कर सकते हैं, आप BCA कर सकते हैं और ऐसे एंडलेस ऑप्शंस हैं जो आपके लिए वहाँ पर अवेलेबल हैं। परंतु जब मैं इस तरह की बात बच्चों को बताता हूँ तो बच्चे बोलते हैं कि सर इससे ध्यान भटक जाता है, हमारा जो कोर गोल है हम उससे डिविएट हो जाते हैं। परंतु ऐसा नहीं होता, क्योंकि इन सब के लिए आपको कोई भी स्पेशल तैयारी नहीं करनी, सिर्फ अवेयर रहना है। आप अपने प्लान ए के लिए ही तैयारी करिए। अगर आप IT या मेडिकल की तैयारी कर रहे हैं तो पूरी ताकत आप उसी में लगाइए, परंतु अपने दिमाग में Plan B के बारे में अवेयरनेस रखिए। जब उनके फॉर्म आते हैं तो आप उनके फॉर्म फिल करिए और अगर उनके लिए स्पेशल तैयारी करनी पड़ती है तो मेरा ये एक्सपीरियंस है कि अगर हम ये जितने भी दूसरे Plan B के कोर्सेज हैं इनके लिए अगर स्पेशल तैयारी करनी पड़ती है तो वो आपकी पूरी तैयारी का एक परसेंट भी नहीं होता एक्स्ट्रा, तो आप उसको आसानी से कर सकते हैं। तो आप उसकी तैयारी करिए। Plan B के एक दूसरा बहुत बड़ा फ़ायदा होता है और वो ये होता है कि अगर आपके पास Plan B होता है तो प्लान ए में आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा होता है। आपको अपने ऊपर बहुत कॉन्फिडेंस होता है क्योंकि आपको डर हट जाता है कि अगर मेरा ए में नहीं हुआ तो मेरा क्या होगा, क्योंकि आपका Plan B होता है और उससे आपकी प्लान ए की जो परफॉर्मेंस है वो लगभग 15 से 20 परसेंट ज़्यादा बेहतर आती है और आपके प्लान ए में सफल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ध्यान रखिए, अगर आप IIT और NEET की तैयारी कर रहे हैं तो आपको Plan B ज़रूर बनाना है। Plan B के बहुत फ़ायदे हैं, कुछ मैंने आपको बता दिए, कुछ आप मेरी चैनल से जुड़े रहिए, मैं आपको आगे भी बताता रहूँगा। अभी के लिए इतना ही, आगे फिर मिलते हैं। Thank you very much.